हेलो एवरीवन वेलकम टू माई चैनल मॉमेंटम फिजिक्स आज हम लोग यह जो वीडियो ले करें यह आई टी जैम 2020 का जो एक्जैमिनेशन हो गिया है उसमें फिजिस्क का कुश्चन पेपर का क्या डिफिकल्टी लेविल था उसके बारे हम लोग डेटेल अनलिसिस करने के बात जो हमारा कॉंकूलूजन निकला है कि आकर हमारा जो एक्जैमिनेशन पेपर था वो कैसा था आज हम लोग वो डिसकस करने वाले हैं तो चलिए हम लोग डिसकस करते हैं तो पेपर के बारे में जो अपीनियन बच्चों से लिया गया है और एस एन एक्सपर्ड की इसको पेपर को एनिलाइज करके प्रीवियस यर कुश्चन पेपर से देखने के बाद जो इसका आइडिया लगा है एक तो यह मॉडरेट है कुछ बच्चों को यह मॉडरेट तो कुश्चन पेपर तो हमारा मॉडरेट था कुछ को यह तफ की तरफ लगता हुआ दिख रहा है आप 2018 का कुश्चन वेवर देखिये आपको जो उसके 2018 के जब आप कुश्चन देखेंगे और जो हमारा 2020 के कुश्चन देखेंगे आपको ऐसा लगेगा यह दोनों भाई-भाई-भाई कुश्चन है मतलब एक टॉपिक से अगर एक टॉपिक से उन्होंने सेम टू सेम लेंदी दा डोल लगरा था टाइम टेकिंग दा बहुत जी कोश्चन भी दे बहुत इजी कोश्चन भी दे लेकिन के था उन्होंने थोड़िए ट्रिक रख दी और इसके साथ जो सबसे इंपोर्डन जीश टी टाइम टेकिंग साथ हम लोग ने एक चीछ और देखिए इस बहुत से कोश्चन ऐसा नहीं होता तो आइटी जायम को सिनेरियो पहले का मैं लुक देखेंगे आपका देखेंगे तो यह नई चीज़ देखने को मिली है ऑप्शन्स आर एम्म यानि की ऑप्शन्स का आर एम्म करना पड़ता है यानि की रिवर्स मोड चेकिंग ठीक है लोगों ने देखा होगा कि हमारा जो जिसमें दिया हो था एक्स मॉड एकसे स्क्वार उसमें जो हम लोगों को एकस्टी जीरो पर डिस्कांटेटी यानि कि आपको हर ऑप्शन्स चेक करना पड़ेगा इस तरह का हमारा कोश्चन पेपर था आप समझ सकते हैं कि हर ऑप्श हैं आपको यूसफुल और हेलफुल वीडियो चाहिए आपके च्छोटे बाहिए बैन आइटी जेई नीट की तैयारी कर रहे हैं तो आप उनको भी सबस्क्राइब करा सकते हैं क्योंकि यह आने आले वक्त में बहुत ज्यादा यूसफुल होने वाला है आईटी जैम जेई नीट सभी फिजिस के इंटर्ण से एक्जामनेशन के लिए फिजिस की होल एक अच्छा तर प्लेटफॉर्म में बनाने वाला हूं बहुत जल्द इसको ताप में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इसके साथ सब्सक्राइब करना था अगर आपको पता है बहुत से ब पता लगाना पड़ेगा कि कौन सा सही है कौन सा गलत है इसके बाद अगर आप देखें वह तो इजी था थोड़ा जैसे कि सिंगल पुटेंशल पुटेंशल बैरियर वाला हम लोगों ने देखा जिसका हमारा आंसर इडिकोस्ट टू वी नौट बाई टू आर इडिकोस्ट टू वन तो यह तो हमारा इतना जादा नहीं था फिर भी ऑप्शन तो चेक करना ही थे ठीक है कोई कोई कोश्चन से नहीं निकल के आ आ रहा था इनर्जी अगर हमारी लेस देन पुटेंशल के यह तो हमारा reflection coefficient क्या होता है वन होता है तो इस तरह कोश्चन कोश्चन overall हमारे क्या था time taking बहुत जादा था और लेंदी था time लग रहा था और लेंदी बहुत जादा पेपर था हमारा पेपर देखोगे तम दो 2018 की तरह मिल ला था 2016 से थोड़ा सा दूर है डेविसे टेट कर अगर हम लोगों 2016 और 18 में केंपेर करें कि किससे जादा वो करीब है तो 2018 के वो जादा करीब है 2016 से वो थोड़ा जादा दूर है तो यह हमारी डिटेल एनलीजिस थी इस पे काफी कुछ चीदे मैंने आनलाइस करके सारे पेपर को मैं तीन दिन से पढ़ रहा हूं उसको देख यह से बोला जाता है सबस्क्राइब करो जो भी आप लोग जानते हैं शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो डीग है तो हम लोग चलते हैं अपनी वीडियो को वेट फॉर माइन एक्स वीडियो बहुत ज़्याद में लेंगे बहुत सारे फिसिस के कंटेंट के साथ ओके बा